नमस्कारम सद्गरू, मैं एक 20 साल का उनिवर्सिटी स्टूडेंट हूँ, और सच्चाई गहरी भागिदारी और त्रिप्ती का जीवन जीना चाहता हूँ, मुझे और मेरी उमर के दूसरे लोगों को अपने भीत्री मार्ग को भारी दुनिया के साथ कैसे बैलेंस करना चाहिए, हम कॉलेज जाएं, प्रोफेशनल करियर अपनाएं या आश्रम में जादा समय बिताएं। देखे, हम सब को इस यूनिवर्स में ही रहना है, इस बारे में अभी कोई विकल्प नहीं है, लेकिन यूनिवर्सिटी एक विकल्प है। इसे लिए आप ये सवाल पूछ रहे हैं, कितना समय हैं। शिक्षा का महत्व है कुछ खास तरह के काम करने के लिए, लेकिन हमें क्या करना चाहिए। एक इनसान के रूप में, लोगों की एक पीड़ी के रूप में, हमें अपने जीवन में क्या करना चाहिए। मैं तो ये कहूँगा कि एक नव्युवक के रूप में, मैं चाहता हूँ कि आप अपनी आखें खोल कर इस दुनिया को देखें। क्रिप्या ये देखिए, कि अभी दुनिया में सबसे जरूरी चीज क्या है। आप यूँ ही कोई चीज मत कीजिए जो आपको अच्छी लगती है। आपको वो करना चाहिए जो सबसे जरूरी है, है ना। अगर आप हालातों में बह जाते हैं, लोग ऐसे हो जाते हैं, ये काम का है, लेकिन ये बुनियादी चीज नहीं है। आज आपने ट्रेन जलती देखी, तो आप फायरफाइटर बनना चाहते हैं। कल आपने कुछ और देखा, तो आप वो बनना चाहते हैं। भावनात्मक प्रतिक्रिया में आप कुछ बनना चुन लेते हैं, एक स्तर पे ये काम का हो सकता है। लेकिन अब, जबकि ज्यादतर जवान लोग सोच नहीं सकते, आप सोच रहें कि मुझे अपने जीवन के साथ क्या करना चाहिए। जब ऐसा विचार आया है, तो मैं कहूंगा कि इस पर थोड़ा और समय बिताईए। किसी इंसान या किसी चीज से प्रभावत मत होईए, बस इस बात पर गौर कीजिए, वो क्या है जिसकी मानपता को सबसे ज्यादा जरूरत है, मैं चाहता हूँ कि आप इसे पहचानिए। इस धर्ती पर सिर्फ एक ही चीज को ठीक करने की जरूरत है, वो है इंसान, बाकी सब बढ़िया है, है ना। तो मैं कहूंगा कि बस आप ही नहीं, सभी युवा लोग, आप जो कर रहे हैं, उससे आपको थोड़े वक्त का ब्रेक लेना चाहिए, चूँकि आप स्कूल गए थे, इसलिए आप कॉलेज गए, चूँकि आप कॉलेज गए थे, फिर अगली चीज, फिर अगली चीज, और नश्ट हो जाती है, आप एक काफी जानकार मूर्ख बन जाएंगे, और आज जानकारी का कोई इस्तेमाल नहीं रहे गए, क्योंकि जो कुछ भी पिएजडी डिगरी वाला जानता है, उसे एक हाई स्कूल का बच्चा भी इंटरनेट खोल कर बता सकता है, आपने जो जानका जानकारी जमा की है, उससे आप स्मार्ट भी नहीं दिख सकते हैं, क्योंकि कोई भी इन चीज़ों के बारे में बात कर सकता है, क्योंकि ये हर जगा उपलब्ध है, तो आप यूनिवर्सिटी के लिए तयार हो रहे हैं या यूनिवर्स के लिए, आपको वहीं रहना है, की सबसे ज़्यादा जरूरत है, न कि किसी ऐसी चीज़ में जो मैं करना चाहता हूँ या आप करना चाहते हैं, आप जो चाहें कर सकते हैं, खुश होकर या दुखी होकर, है न? और सिर्फ इसलिए, क्योंकि आज आप ऐसा सोचते हैं, कि ऐसा करने से मुझे खुश ही अगर आप वो काम करते हैं, तो ये मत सोचिए कि आप थोड़े समय बाद भी खुश बने रहेंगे, हर किसी के लिए, जब उन्हें अपनी पहली नौकरी मिली, वो कितना खुबसूरत दिन था, आप उस छोटे से ओपिस में गए, वहाँ बैठे और कैसा लगा था, पर ये आपकी जान ले रही है, वही नौकरी, वही शादी, वही हालात, वो आपकी जान ले रहे हैं, एक दिन ये स्वर्ग जैसा लगा था, कुछ समय बाद ये नर्ग जैसा लगता है, अना, ऐसा नहीं कि इन नौकरियों में कुछ गलत है, बस आप इसे गलत वजह से कर रहे ह आप इससे बस गलत कारणों से कर रहे हैं, बस यही बात है अब जबकि आप सोच रहे हैं, मैं कहूंगा कि कुछ हफ्तों का ब्रेक ले लिजे हम आपको जगा देने को तयार हैं, बस यहां रहे हैं, बिना किसी के प्रभाव में आए बस इसे देखिए ऐसी कई चीजे हैं, जो आप इस समय के मजबूरियों की वज़े से अभी करना चाहेंगे अभी आप कडकी में हैं, आप सोचते हैं कि पहली चीज नौकरी खोजना है या किसी दूसरी मजबूरी के वज़े से आप सोचते हैं कि पहली चीज यह करना है आपकी मजबूरियों के अलावा मान लीजिए कि इन में से कोई भी मजबूरी नहीं होती तो आप जीवन में क्या करना चाहते आपको वही करना चाहिए आपको अपना जीवन और उसकी दिशा इस वक्त की मजबूरियों के अधार पर तै नहीं करनी चाहिए आप अपने जीवन में तई कीजिए कि अगर आप सौ साल तक ये काम करते हैं और फिर पीछे मुड़कर देखते हैं तो क्या तब भी ये सार्थक लगेगा? आप वही कीजिए कई दूसरे लोग हैं जो आपकी तरह होना चाहेंगे काश मैं भी बीस साल का होता और काश उस समय मैं ये सोच पाता की क्या करना चाहिए यहां ऐसे बहुत से लोग है अब जब कि आप बीस साल के हैं और खुश किसमती से आप सोच रहे हैं और खुश किसमती से आप यहां पर हैं यही समय है ठीक से सोचने का इससे पहले कि आप कुछ करें